हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जूही बंसल है। आज हम देखेंगे Adam Smith theory of development. तो ये हमारा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का टॉपिक है, ठीक है। ये आ जाती है थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट की फर्स्ट थ्योरी एडम स्मिथ, जो कि एडम स्मिथ ने दी थी थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट। इसमें हम ग्रोथ की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, कोई भी इकोनॉमी की डेवलपमेंट हम कैसे कर सकते हैं, उसकी ग्रोथ कैसे होती है। तो जैसे जैसे इकोनॉमिस्ट आते गए वैसे वैसे हमारी थ्योरीज है वो डेवलप्ड होती रही, ग्रो मतलब और अच्छी होती रही, अपडेट होती रही, तो उससे हमें हमारी इकोनॉमी में ज़्यादा रिजल्ट अच्छा मिलता था, ठीक है। तो इकोनॉमिस्ट ऐसे आते रहे। तो हमारा ये फर्स्ट इकोनॉमिस्ट है एडम स्मिथ। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं हमारी एडम स्मिथ थ्योरी। तो एडम स्मिथ थ्योरी किस पे बेस्ड है? थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट। तो नाम से ही पता चला है किसकी बात कर रहे हैं, डेवलपमेंट की। किसकी? हमें क्या करनी है? डेवलपमेंट। किसकी करनी है? इकोनॉमी की डेवलपमेंट। तो स्मिथ ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताया था कि थ्योरी कोई भी इकोनॉमी डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं। उन्होंने क्या कहा कि कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं, क्या होते हैं, कुछ सर्टेन फैक्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं डेवलपमेंट करने में, ठीक है, उस प्रोसेस में, चाहे वो अंडर डेवलप कंट्री है, डेवलप्ड कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री है, तो वो कुछ फैक्टर्स है जो रिस्पॉन्सिबल है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। तो जैसे कि स्मिथ कहता है कि हमें क्या करना चाहिए, हमारी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ करनी चाहिए। प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ होगी तो उससे क्या होगा, हमें इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, ठीक है, कैपिटल फॉर्मेशन की ज़रूरत है, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, हम डिवीजन ऑफ लेबर चाहिए, मार्केट इंक्रीज़ करनी है, वो सारी क्या आ जाएगी हमारी प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट। तो स्मिथ कहता है जब हम ये सब करेंगे तो उससे क्या होगी, इकोनॉमी डेवलप्ड होगी ही होगी। तो ये था हमारा स्मिथ का पॉइंट ऑफ व्यू। तो स्मिथ ने कुछ फैक्टर्स बताए हैं, कुछ इसके पॉइंट्स हैं, वो देख लेते हैं हम। तो फर्स्ट आ जाता है हमारा नेचुरल लॉ। तो नेचुरल लॉ क्या कहता है हमारा, कि वो कहता है नेचुरल लॉ, नेचुरल यानी नेचर। तो नेचर ने क्या कहा है कि जो इंडिविजुअल है उसको हमें फ्री कर देना है, उनको अपने हाल पे छोड़ देना है। कुछ ऐसे इनविजिबल हैंड्स है तो मतलब उनको खुद के छोड़ दो, खुद के हाल पे छोड़ दो, उन्हें जो करना है वो उनको अपनी मर्जी से करने दो, वो खुद करेंगे, खुद से, खुद की, खुद की जो उनका सेल्फ इंटरेस्ट है वो उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। तो वो क्या देखेंगे, खुद का ही मोटिवेट, खुद से मोटिवेट होंगे, खुद की बेनिफिट के लिए काम करेंगे। जब खुद का बेनिफिट, सब इंडिविजुअल खुद खुद का बेनिफिट देखेगा तो उससे क्या होगा, सोशल वेलफेयर इंक्रीज होगा। तो वो ही नेचुरल लॉ में एडम स्मिथ ने बताया है। उन्होंने कहा है कि लोग क्या करेंगे, एवरी पर्सन को सेल्फ इंटरेस्ट है, उनको अपने ओन एडवांटेज पे छोड़ दो, ठीक है, उनको फ्री कर दो। उससे क्या होगा, वो खुद की वेल्थ को इंक्रीज़ करेंगे। जब सभी मिलके अपनी अपनी वेल्थ को इंक्रीज़ करेंगे तो उससे एग्रीगेट वेल्थ इंक्रीज़ होगी। तो उसी को हम दूसरे वर्ड्स में कह देते हैं लेजर फेयर। लेजर फेयर ऐसी पॉलिसी है जिसमें कि जो गवर्नमेंट है उसका इंटरफेरेंस नील हो जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है, और लेज़र फेयर मतलब सभी को फ्री कर दिया गया है कि वो अपने ही इंटरेस्ट से रिलेटेड वर्क कर सके, ताकि उनको एडवांटेज होगा तो बाकियों को भी अपने आप ऑटोमेटिकली एडवांटेज मिलेगा। ठीक है, तो ये हमारा adam smith ने फर्स्ट बताया था नेचुरल लॉ। ठीक है, सेकंड उन्होंने कहा डिवीजन ऑफ लेबर। हमें क्या करना चाहिए, डिवीजन ऑफ लेबर करना चाहिए। इससे क्या होता है, डिवीजन ऑफ लेबर जैसे कि स्पेशलाइजेशन हम कहते हैं, वैसे ही हमारा डिवीजन ऑफ लेबर है। हर काम को करने के लिए ना हमें लेबर डिवाइड कर देनी है कि एक काम ये पर्टिकुलर बंदा, ये पर्टिकुलर लेबर इसको करेगी, पर्टिकुलर लेबर इसको करेगी, मतलब वर्क को पहले हमने डिवाइड कर दिया, then हमने लेबर की कैटेगराइज कर दी कि ये इस सेक्शन को देंगे, इस सेक्शन को देंगे, ताकि क्या होगा जब वो रिपीट करेंगे अपना प्रोसेस तो उससे क्या होगा, ज़्यादा अच्छी उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, टाइम भी बचेगा, क्योंकि उनको एक, एक बार ट्राई करेंगे, second time, third time, fourth, fifth time तक वो एक्सपर्ट बन जाएँगे। ठीक है, वो क्या उनकी उन, उनकी क्या होगी, डेक्सर्टी इंक्रीज होगी, उनका टाइम बचेगा। ठीक है, large number of labour saving machine का हम कम यूज़ करके हमें इन्वेंशन कर, हम अच्छे से यूज़ कर सकते हैं सभी चीज़ों का, अगर हमने डिवीजन ऑफ लेबर कर दी है। ठीक है, इससे लेबर की पावर भी बढ़ती है। ठीक है, तो डिवीजन ऑफ लेबर बताया, जब लेबर की पावर बढ़ जाएगी वो अच्छी प्रोडक्टिविटी देगा, तो प्रोडक्टिविटी देगा तो हमारा प्रोडक्ट भी बनेगा, प्राइस भी लो हो सकता है, then हमारा बिकेगा, then उसे कैपिटल फॉर्मेशन, then ये प्रोसेस हमारा कंटिन्यू होगा, जिससे मेन ऑटोमेटिकली हमें क्या चाहिए, इकोनॉमी को डेवलप करना है, तो उससे ये डेवलपमेंट की प्रोसेस में आगे स्टेप पे जाएगा। ठीक है, थर्ड पॉइंट आ जाता है हमारा कैपिटल एक्यूमुलेशन। जैसे कि मैंने अभी बात करी है कि डिवीजन ऑफ लेबर करेंगे तो उससे क्या होगा, उनकी इंक्रीज होगी प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज तो मतलब वो ज़्यादा काम कर सकते हैं। ठीक है, अब वो ज़्यादा काम करने के लिए कैपेबल है, जब वो ज़्यादा काम करेंगे तो उन्हें क्या चाहिए, ठीक है, उन्हें इन्वेस्टमेंट चाहिए, इन्वेस्टमेंट मिलेगी तभी वो आगे वर्क करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, है ना। तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट कहाँ से होगी, सेविंग से होगी, सेविंग भी चाहिए हमें, हमें अब क्या चाहिए, सेविंग चाहिए। यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ है एबिलिटी, ओ सॉरी, हमें क्या चाहिए, ability people to save more. अब वो सेव ज़्यादा करेंगे तभी तो ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे। अब जो इन्वेस्टमेंट है वो भी हमारी सेविंग पे डिपेंड करती है, और सेविंग यहाँ पे कहते हैं हम इन्वेस्ट, जितनी भी सेविंग हो रही है वो सारी की सारी हमें इन्वेस्ट कर देनी है। ठीक है, but as all saving from capital and renting out, मतलब जितनी भी सेविंग है वो कैपिटल में लगानी है, लैंड पे लगानी है। ठीक है, तो वो सेविंग कौन करेगा ये भी याद रखना है, वो करेगा कैपिटलिस्टिक। इसमें लेबर कोई सेविंग नहीं करता है, iron law of wages rule apply होता है। क्यों होता है, वो कहते हैं जो लेबर है उनकी क्या होती है, total wage is equal to total subsistence amount of labour होती है। क्योंकि जैसे ही वेजेस अप एंड डाउन होती है ना, उसे कुछ वर्कर लेफ्ट कर देते हैं या कंपनी उन्हें फायर कर देते हैं या हायर कर देते हैं, तो उस अकॉर्डिंग उनकी जो वेजेस होते हैं उनकी सबसिस्टेंस लेवल पे इक्वल इक्वेट हो जाती है। तो ये हमारा आ गया कैपिटल एक्यूमुलेशन का प्रोसेस कि हमें सेविंग ज़्यादा करनी है then investment ज़्यादा करनी है। इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगी तभी हम हम कैपिटल फॉर्मेशन करेंगे, तब हम लेबर और लगा सकते हैं। लेबर और लगाएँगे तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो कॉस्ट ऑफ प्राइस कम हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ प्राइस कम हो जाएगा तो प्रोडक्ट के प्राइस कम हो जाएँगे तो डिमांड बढ़ जाएगी, तो then ये हमारा प्रोसेस चलता रहता है, ठीक है। Then हमारा फोर्थ आ जाता है एजेंट ऑफ ग्रोथ। अब जो adam smith है ना, तो ये हमें ना याद रखने हैं कि जो हमारी थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट है उसके अंदर ना एजेंट्स ऑफ ग्रोथ हर थ्योरी में अलग अलग ऑथर ने अपने अपने एजेंट्स ऑफ ग्रोथ बताए हैं। तो ये हम adam smith की बात करें तो adam smith ने एजेंट ऑफ ग्रोथ बताए हैं फार्मर, प्रोड्यूसर, मतलब इसने थ्री एजेंट्स बताए हैं, फार्मर, प्रोड्यूसर एंड बिजनेसमैन। ये हमारे तीन एजेंट्स हैं जो हमें इकोनॉमिक प्रोग्रेस के। अब ये तीनों ही क्या है, इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे से ये क्या है, जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये एक दूसरे से ऐसे उलझे हुए हैं, ठीक है, ये एक दूसरे से उलझे हुए हैं, ठीक है, सारे एक दूसरे से रिलेटेड है। इसका मतलब है यहाँ पे क्या हो रहा है, फ्री ट्रेड हो रहा है, एंटरप्राइज है, कंपटीशन है, ठीक है। लेट फार्मर, अब फार्मर प्रोड्यूस करेगा, बिजनेसमैन क्या, सबसे पहले इसमें क्या होगा, फार्मर क्या करेगा, प्रोडक्शन करेगा, बिजनेस क्या करेगा, एक्सपेंड करेगा, मार्केट बढ़ाएगा। Then जो हमारा कॉमर्स है, जो कॉमर्स डिपार्टमेंट है वो हमारी मार्केट में पहुँचाने में हेल्प करेगा, लोन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये सब वो तीनों मिलके करेंगे। जब तीनों मिलके करेंगे तो क्या होगा, हमारी ग्रोथ में हेल्प होगी, ठीक है। तो ये हमारे तीन हैं जो कि क्या है, इंटर रिलेटेड भी हैं, ठीक है। Then आगे प्रोसेस ऑफ ग्रोथ, जो कि मैं अभी बता ही रही हूँ ग्रोथ की प्रोसेस कैसे है। तो इसमें क्या कहते हैं, जो ग्रोथ की प्रोसेस है वो कम्युलेटिव है, ठीक है। Then वो कहते हैं there when there is prosperity. अब सबसे प्रोस्पेरिटी यानी हमारी इंक्रीमेंट ऑलरेडी है, बढ़िया लेवल पे चल रही है। इस, इस क्या इस ये किसका रिजल्ट है, ये एग्रीकल्चर की प्रोग्रेस का है। एग्रीकल्चर की प्रोग्रेस है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, कॉमर्स है, it lends to capital. ये जब तीनों की प्रोग्रेस होगी मिलके तो इससे क्या होगा, कैपिटल एक्यूमुलेशन होगा, टेक्निकल प्रोग्रेस होगी, पॉपुलेशन इंक्रीज होगी, मार्केट भी बढ़ेगी, डिवीजन ऑफ लेबर भी होगा, प्रॉफिट भी बढ़ेगा और ये कंटिन्यू होता रहेगा, ठीक है। कैपिटल एक्यूमुलेशन होता रहेगा, जिससे क्या है, जो इकोनॉमी है ग्रोथ की तरफ जाती रहेगी। All this happen in Smith progressive, तो ये किस स्टेट में होगा, प्रोग्रेसिव स्टेट में होगा, which is in reality the, ये रियलिटी में एक चीयरफुल एंड हर्टी स्टेट होती है, बढ़िया स्टेट मानी जाती है, जहाँ पे all the different orders of the society आ जाते हैं, ठीक है। Then हमारी आती है स्टेशनरी स्टेट। स्टेशनरी स्टेट कौन सी स्टेट होती है, जहाँ पे हमारी जो प्रोग्रेस की ग्रोथ है वो अब क्या हो चुकी है, रुक गई है, स्टॉप कर चुकी है।
जब हमारी प्रोग्रेस स्टॉप कर जाती है उसको हम क्या कह देते हैं, स्टेशनरी स्टेट कह देते हैं। ये स्टेशनरी स्टेट क्यों हो जाती है? क्योंकि हमारे पास जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो हमारे क्या हो जाते हैं, स्कार हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, जिससे हमारी ग्रोथ क्या है, स्टॉप हो जाती है। अब हम कौन सी स्टेट में आ गए, ऑपुलेंट स्टेट में आ गए। यहाँ पे क्या है, कंपटीशन है वो भी कम हो गया है, वेजेस रिड्यूस हो गई है, बिजनेसमैन में कंपटीशन आ रहा है, प्रॉफिट लो हो रहा है। वंस प्रॉफिट गिरता है तो वो गिरता जाता है, तो इन्वेस्टमेंट भी कम होने लग जाती है। इससे क्या होता है, जो हमारी कैपिटलिज्म है वो स्टेशनरी स्टेट में एंड होने लग जाती है। तो ये आ गई हमारी स्टेशनरी। तो इसमें यहाँ क्या लिखा हुआ है, व्हेन दिस हैपन, तो इससे क्या होगा, कैपिटल एक्यूमुलेशन स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। पॉपुलेशन स्टेशनरी मतलब पॉपुलेशन अब नहीं बढ़ रही, प्रॉफिट मिनिमम हो जाएगा, वेजेस सबसिस्टेंस लेवल पे होंगे, कैपिटल इनकम में कोई चेंज नहीं आएगा, प्रोडक्शन कम हो जाएगी, वो सारे क्या हो जाएंगे, स्टैगनेंट में हो जाएंगे। तो इसका ग्राफ भी बता देती हूँ, जैसे कि adam smith ने जो बताया था ऐसे करके ऐसे। तो ये हमारी आ गई स्टैगनेंट और ये आ गई हमारी प्रोग्रेसिव स्टेट। तो इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.